Hello students, once again welcome to my YouTube channel Buniyad-e-Urdu. Students, hopefully आज आप सबका पेपर बहुत अच्छा हुआ होगा, पेपर इजी था, ठीक है। तो चलिए Z series को देखते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन देखें, read the following extract and answer the questions that follow. देखिए ये एक्सट्रैक्ट पोएम मिरेकल से लिया था, तो इसमें फर्स्ट क्वेश्चन क्या है कि I know nothing else but miracles, इस लाइन को आपने एक्सप्लेन करना था। तो इस लाइन में पोइट क्या कहता है, according to poet every person and everything that he sees around him is a miracle, he says that he sees nothing but miracles everywhere. तो इजी है ये। उसके बाद है in the fifth verse the word wade refers to, ठीक है, तो इसका आंसर वॉक थ्रू आना था। उसके बाद read the image, write the images used in the above verses, तो ये मैंने आपको बताया था, जो मैंने पोइटिक डिवाइसेस आपको बताई थी। इसमें द स्ट्रीट्स ऑफ, uh, मैनहट्टन एक, उसके बाद naked feet along the beach, ये वाला इसमें है, तो ये इमेजेस आप, आपने आंसर में लिखनी थी। उसके बाद the poem is written in the first person, ठीक है। उसके बाद है is there any rhyme scheme in the above lines, no, तो आपका आंसर नो आना चाहिए था, ठीक है, इसमें कोई राइमिंग स्कीम नहीं है, क्लियर। तो उसके बाद सेकंड पैसेज, ये, ये भी इजी थी, कोई मुश्किल नहीं थी, आ, थोड़ी लॉन्ग थी, तो आंसर्स तो आपने इसमें से देखकर लिखे होंगे, ठीक है। इसका आंसर्स इसी में से थे सभी। देखिए इसका टाइटल जो है, सूटेबल टाइटल इस पैसेज का क्या था, सूटेबल इस टाइटल इसका था अडल्ट एजुकेशन इन स्लम्स। बाकी इसके आंसर्स आपने इसमें से लिखे होंगे। बहुत इजी थी, एडवर्टीजमेंट भी इजी थी, एडवर्टीजमेंट तो बहुत आसान थी। What is the advertisement about, तो यहाँ पर देखो बुक्स, बुक्स सेल, ठीक है। उसके बाद है how much rebate is given on best seller books, तो इसका आंसर 20% था। उसके बाद है the students are offered a discount, तो कितना मिला था उनको, 50%, 50%। उसके बाद है मेंशन द कोटेशन, तो देखो फोर्थ कोटेशन, देखो कौन सी लाइन कोटेशन में है, तो ये वाली line, there is no friend, there is no friend as loyal as a book. उसके बाद है In, uh, in addition to books the advertisement mention the scale on है स्टेशनरी प्रोडक्ट्स, इसका आंसर था। उसके बाद अगर हम ग्रामर को देखें तो ग्रामर बहुत ईजी था। ये पैसेज मैंने आपको दिखाई भी थी। The other day we discussed, E D आना था, यहाँ पर भी टॉक्ड आना था, यहाँ पर आना था वर, क्लियर। उसके बाद पैसेज भी, अ, नरेशन भी ठीक थी, कोई मुश्किल नहीं है। The father said is my son dead, तो यहाँ पर क्या आना था, the father asked if, the father asked if his son dead, ठीक है, फुल स्टॉप। उसके बाद है the inspector said no sir thank God, तो आपने लिखना था the inspector replied in negative, ठीक है, the inspector replied in negative and thanked God, thanked God. उसके बाद द फादर वरीडली सेड, तो आपने लिखना था the father worriedly asked if he was surely fine, ठीक है, आपने ऐसे लिखना था, कोई मुश्किल नहीं था। उसके बाद एरर्स देखें तो एरर्स भी आसान थी, ये बहुत इजी थी। In life every man has आना था यहाँ पर, has twin obligations, obligations to his family, to his parents, to his parents, to his wife and children. तो यहाँ पर एस नहीं आना था, ओनली चिल्ड्रन लिखना था, क्योंकि चिल्ड्रन ऑलरेडी प्लूरल है। And he has an obligation आना था to his people, his community, his country, clear. उसके बाद सेक्शन सी में डायलॉग भी आसान था। ये डायलॉग मैंने आपको बताया था, जो डायलॉग्स मैंने आपको बताए थे उनमें, अ, दो फ्रेंड्स का मैंने एक डाय-, अ, डायलॉग आपको बताया था, एक, अ, टीचर बनना चाहता था और एक इंजीनियर, तो ये वही डायलॉग था। अ, अब आपने लिखा होगा। उसके बाद नोटिस और मैसेज आसान है, तो अगर आपने अच्छे से इनका फॉर्मेट देखा होगा तो आपको यकीनन मार्क्स मिलेंगे। उसके बाद मैंने आपको टेन लेटर्स बताए थे, कुछ इंपॉर्टेंट टेन लेटर्स, तो उसमें से ये लेटर आया है, आसान है, कोई मुश्किल नहीं है। उसके बाद जो मैंने आपको आर्टिकल्स, पैराग्राफ और स्पीच, स्पीच आपको इंपॉर्टेंट स्पीच, स्पीचेस वगैरह, पैराग्राफ, आर्टिकल्स आपको बताए थे कौन-कौन से इंपॉर्टेंट हैं, तो उसमें मैंने ये वाला टॉपिक भी शो किया था, इंपॉर्टेंस ऑफ डिसिप्लिन। तो आपने पता नहीं, मैं नहीं जानता कि आपने याद किया था या नहीं, या आपने लिखा होगा। आसान था, बहुत ईजी था, कोई मुश्किल नहीं था। बाकी टेक्सचुअल क्वेश्चन भी आसान थे। हाँ, जो स्टोरीज़ मैंने आपको बताई थी ये स्टोरी उनमें से नहीं है, लेकिन इजी थी। आपने वहाँ पर मैंने आपको कहा भी था कुछ ना कुछ स्टोरी आप बना लेना, तो आपने बनाई होगी तो आपको यकीनन मार्क्स मिलेंगे। लिटरेचर के सभी क्वेश्चंस आसान थे, ये मैंने आपको दिखाए थे, सभी सब क्वेश्चंस मैंने आपको दिखाए थे, बहुत इजी थे।